जोती शाष्टर के अनुसार ये बताया जा रहा है कि 81 साल के बाद ग्रहों में सबसे बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है इस परिवर्तन में बुद्ध ग्रह मेश रासी में प्रिवेश कर रहे हैं आपको बता दे कि बुद्ध के इस परिवर्तन से कुछ राशियों के जातकों के जीवन में सकरात्मक बदलाव होने वाले हैं मेश रासी में बुद्ध ग्रह लगभग एक महीने तक रहेंगे जिसका सबसे ज्यादा लाव इन छै राशी वालों को मिलेगा और महालक्ष में भी खुद उनके घर आने वाली हैं और इनको माला माल भी करने वाली हैं तो आईए आपको बताते हैं कि 80 साल के बाद बनने वाले इस महा सन्योग से किन 6 राशियों वालों के जीवन में क्या बदलाव आने वाले हैं तो चलिए बताते हैं आपको उन राशियों के बारे में पहला मेश राशी मेश राशी के जातकों में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है आपके किस्मत पूरी तरह से बदलने वाली है 81 साल के बाद ये महा सन्योग होने से आपको बहुत ही ज्यादा लाव होने वाला है आपको अपने सभी कामों में सफलता प्राप्त होने वाली है आपको धन में भी बृद्धी होगी साथ ही जो ब्यक्ति नौकरी करते हैं और उनका प्रमोशन भी हो सकता है और जो ब्यापा शातर से आपको बहुत ही लाब होगा. आपकी सभी मनों कामनाय पूरी होगी, साथ ही सभी रुके हुए काम भी पूरे होगे. व्यापार में बहुत ही ज़्यादा लाब भी होगा. अँचाहे धन की प्राप्ति लाब हो सकती है. छातरों को पढ़ाई में बहुत ज्यादा लाब होगा, जो नौकरी की तलाश कर रहे हैं, उन्हें नौकरी मिलने के योग हैं, तीसरा, सिंग राशी, सिंग राशी के जातकों का समय बहुत ही अच्छा चल रहा है, आपको अपने सभी कामों में काम्याबी मिलेगी, अगर आप कोई नया बेवसाय शु सफलता मिलेगी, आपके धन प्राप्ती के योग बंद हैं, आपको अपने परिवार का पूरा साथ मिलेगा, छात्रों को पढ़ाई में उच्छे सफलता प्राप्त होगी, पाचवा, धनूराशी, धनूराशी के जातकों के जीवन में कई तरह के नय बदलाव आएंगे, आ भारी मात्रा में धन की प्राप्ती हो सकती है, परिवार में खोशी का माहौल बना रहेगा, आपको हर काम में सफलता मिलेगी, नौकरी पेशावालों को धन का लाव हो सकता है, छठा, कुम्बराशी, कुम्बराशी के जातकों का समय बहुत ही अच्छा चल रहा है, आपको ह एक्ष नाइन स्पिरिच्वार के रिपोर्ट